न्यूज़ दे दूं। आ, हमारी जो B F I C scan है ये I think so कि बंद हो चुकी है या अभी हो जाएगी थोड़ी देर में, इसकी अपडेट आपको ऑफिशियली भी आ जाएगी। तो B F I C scan जो है वो आपकी प्रूफ ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन पे स्विच होने के लिए क्लोज हो रही है और ये मेंटेनेंस जो है ये सेवन डेज की मेंटेनेंस होगी तकरीबन सेवन डेज। कोशिश है हमारी जल्दी हो जाए, आ, लेकिन मैक्सिमम भी अगर हुई तो सेवन डेज की इसकी मेंटेनेंस टाइम है, तो कोशिश करेंगे हम इसको जल्दी कर लें। अच्छा, तो जब आपको पता है ब्लॉकचेन मेंटेनेंस पे हो तो उसमें ट्रेडिंग के अलावा हर चीज जो होती है वो स्टॉप हो जाती है। लाइक आप ट्रांजैक्शंस नहीं कर सकते, आप यूटिलिटी कहीं पे नहीं यूज कर सकते, आप कुछ नहीं कर सकते उस ब्लॉकचेन से या उसके रिलेटेड टोकन से, किसी भी उसमें नहीं कर सकते। तो इसका मतलब क्या है कि एक्सचेंजेस के ऊपर भी ब्लॉकचेन चेंज होगी और वहां पे आप ट्रेड कर सकते होंगे, सब कुछ कर सकते होंगे, लेकिन आप वहां पे ट्रांसफर नहीं कर सकते होंगे या एक्सचेंज से Withdrawal नहीं ले सकते होंगे। तो सारी जगह पे Withdrawal और डिपॉजिट जो है वो बंद होगा। अच्छा, उसके बाद ये हम सबके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है ब्लॉकचेन चेंज होना, क्योंकि इस ब्लॉकचेन के ऊपर हम पिछले चार साल से काम कर रहे थे। प्रूफ ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्सेप्ट आपको पता है दुनिया की ज़रूरत है ये इस वक्त। जितने भी नए टोकन्स नए मार्केट में आते हैं उनकी ज़रूरत है। इसको थोड़ा सा मैं ब्रीफ करूं। प्रूफ ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या है कि दुनिया में कोई भी टोकन किसी ब्लॉकचेन पे बनता है तो उसकी जब ट्रांजैक्शन होती है तो गैस फीस जो होती है वो नेटिव कॉइन में होती है। फॉर एग्जांपल बीएससी की ब्लॉकचेन की जब ट्रांजैक्शंस होती हैं तो उसमें जो गैस फीस चार्ज होती है उसके लिए आपको बीएनबी रखना पड़ता है। इसी तरह जो बीएफआईसी की ब्लॉकचेन है उसकी गैस फीस जो है वो बीएफआईसी में कंज्यूम होती है। और बीएससी कर लें या दुनिया की कोई भी ब्लॉकचेन कर लें, उसमें जितनी भी ट्रांजैक्शन होती है, जो भी गैस फीस चार्ज होती है वो माइनर माइनर सी होती है, लेकिन माइनर माइनर एक बहुत बड़ी क्वांटिटी बन जाती है। मिलियंस में मंथली जो है इसकी गैस फीस की मद में टोकन जो होते हैं वो आ रहे होते हैं। लेकिन वो टोकन जाते कहाँ हैं? सॉरी कॉइन, वो कॉइन गैस फीस के कॉइन्स जाते कहाँ हैं? वो जाते हैं जिन लोगों ने नोड्स लगाई होती है, जो वैलिडेटर्स होते हैं उनके पास जाते हैं, उनकी इनकम होती है क्योंकि उन्होंने उस पर इन्वेस्टमेंट की होती है, नोड्स कंप्यूटर लगाए होते हैं।
तो यही कॉन्सेप्ट आपकी ब्लॉकचेन में भी आ रहा है, लेकिन इसमें खूबसूरती क्या है, यूनिकनेस क्या है कि इसकी गैस फीस जो है वो तीन पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट होगी, जिसको कहा जाता है वर्ल्ड की पहली प्रूफ ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। इस ब्लॉकचेन का नाम है प्रूफ ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। तीन हिस्सों में डिवाइड होगी। तीन हिस्से कहाँ जाएंगे जी? थर्टी थ्री परसेंट जो है वो जाएगी कहाँ पे, जिसका टोकन, फॉर एग्जांपल आपने टोकन बनाया किसी ब्लॉकचेन के ऊपर, आपके टोकन में बहुत सारी ट्रांजैक्शन हो रही है, उसका आपको कोई फायदा नहीं है। लेकिन अगर आपका टोकन बीएफआईसी की ब्लॉकचेन पे बनता है तो जितनी भी गैस फीस चार्ज हो रही है उसका थर्टी थ्री परसेंट जो है वो आपको है। सेकंड नंबर पे जो वैलिडेटर्स हैं, जिन लोगों ने सर्वर लगाए होंगे, जो स्टेकिंग जिन्होंने की होगी, वैलिडेटर्स दो तरह से होते हैं। एक तो वो होते हैं जो लोग आ, अपने सर्वर्स लगाते हैं और प्रूफ ऑफ स्टेक पे जाते हैं, तो थर्टी थ्री परसेंट जो है वो उनके उनको डिस्ट्रीब्यूट होगी। थर्टी थ्री परसेंट गैस फीस जो है वो कंपनी को आ गई, कंपनी की अर्निंग या ब्लॉकचेन मेंटेनेंस, सर्वर चार्जेस, इन चीजों पे, इन चीजों के लिए कंपनी को आती है। तो आज की मीटिंग में मैं आपको बताऊंगा कि अगले एक महीने में बीएफआईसी की जो गैस फीस है, ये मैं कैलकुलेट करके स्टार्ट्स के साथ आपको दिखाऊंगा कि minimum minimum 75 मिलियन ट्रांजैक्शंस जो है वो होने जा रही है। अगर हम इसको लोएस्ट स्केल पे कैलकुलेट करें और अगर हम जो प्लान है, जो यूटिलिटीज हैं, उन सारों के हिसाब से करें, तो इसकी gas fees with in a month billions में जाएगी। और अगर मिलियंस में या बिलियंस में जाती है तो आप छोटी छोटी सप्लाई, छोटी छोटी यानी कि गैस फीस जो है आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल 0.02 बीएफआईसी एक माइनर होती है जो गैस फीस चार्ज होती है। तो अगर आप इसको कैलकुलेट करें, 75 मिलियन से कर लें, तो आप खुद इमेजिन करें कि कितनी बड़ी यूटिलिटी बीएफआईसी की जो है वो इसमें आने जा रही है।